जब से ODI World Cup के फाइनल में औस्टेलिया के हाथो भारती टीम को शिकस्त का सामना करना पड़ा है तब से रोहिश शर्मा की कप्तानी पे बहुत ज़्यादा सवाल खड़े किये जा रहे है उनके strategies पे बहुत ज़्यादा सवाल खड़े किये जा रहे है आपको बता दे कि अभी फिलहाल देखा जाये तो सौथ आफ्रिका दौरे के लिए टीम का अनौंस्मेंट किया गया स्क्वेर का अनौंस्मेंट किया गया लेकिन उसमें तीनों ही फॉर्मेट में अलग अलग कप्तानी दी गई है खिलाडियों को टेस्ट की बात करें तो रोहिश शर्मा ही करते लेकिन आपको उता दे कि सौरोगांगुली जो के भारत के पूरु कप्तान है उन्हों ने बयान दिया है कि रोहिश शर्मा को यी तीनों फॉर्मेट में कप्तानी समाल ली चाहिए चलिब बताते है कि सौरोगांगुली ने क्थास चाहीं अपने बयान में केल राहूल वंडे टीम की कप्तानी कर सकते हैं, जबकि सूरकुमार यादो टीटवंटी टीम की कप्तानी कर रहे हैं, सूरकुमार यादो वंडे टीम से लगातार अंदर बाहर होते रहे हैं, ऐसे में वंडे टीम का कप्तान सूरकुमार यादो को बनाना सही फैसला नहीं अगर जादा लॉंग टाइम के लिए नहीं तो आखिर टीटवंटी वर्ल्ड कप तक होना चाहिए कि देखा जाए तो टीटवंटी वर्ल्ड कप की तैयारों भारती टीम अभी से ही जुट चुकी है देखा चाहिए तो ऑस्टिलिया स्री जो चल रही है उसका लास्ट के लिए ऐसे में अगर आप कप्तान को अंदर बाहर करेंगे तो बहुत ही जदा मुश्किल हो जाएगी और रोही शर्मा ने जिस हिसाफ से कप्तानी करें पूरे वर्ल्ड कप में बहुत कमाल की कप्तानी कर दिया है लेकिन आपको बता दें कि सौरों गांगली का भी ही मान करेंगे